हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप दोस्तों? Budgies parrot का Breeding Season बहुत जल्दी स्टार्ट होने वाला है, तो यही टाइम है हमारे पास कि हम अपने bajri toto को आने वाले इस Breeding Season के लिए पूरी तरह से प्रिपेयर करें अच्छी ब्रीड करने के लिए। दोस्तों एक मंथ का टाइम रह गया, उसके बाद मैं अपने birds की मटकियाँ लगाऊंगा। आप लोग भी मटकियाँ लगाना एक मंथ बाद स्टार्ट कर दीजिएगा, क्योंकि एक महीने बाद Budgies parrot का Breeding Season स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों कुछ तैयारियां करनी है, उससे पहले आपको अगर आपके यहाँ पर अभी तक ब्रीड नहीं हुई है तो यही टाइम है अपने birds को तैयार करने का, यही टाइम है कुछ चेंजेस करने का, यही टाइम है सभी चीज़ों पर गौर करने का, जिससे कि जो भी हमारे वीक पॉइंट हैं उन्हें हम क्लियर कर लें, उन्हें हम उनको जो भी हमारी प्रॉब्लम्स हैं उन्हें सॉल्व कर लें, ताकि हमारे यहाँ जो Breeding Season अब ये Budgies parrot का आने वाला है उसके लिए हम जो भी कमियां रह गई उसको दूर करके अपने बर्ड से अच्छी से अच्छी ब्रीड लें। तो उसके लिए सबसे पहला जो आपको काम करना है दोस्तों, अगर आपने अभी तक अपने birds के केजेस में मटकियाँ लगा रखी हैं तो बिल्कुल सारी मटकियाँ निकाल दीजिए। एक महीने तक आपको कोई भी मटकी नहीं लगानी है। अब अगर आपके birds की ब्रीड हो रही है तो कोई बात नहीं है, आप मटकी लगा रहने दें, लेकिन अगर आपके यहाँ पर ब्रीड नहीं हुई है तो आप बिल्कुल मटकियाँ निकाल दें। एक महीने आपको वेट करना। तो पहला काम आपको ये करना, मटकियाँ हटा देनी है। मटकियाँ हटाने से होता ये दोस्तों, आप मटकियाँ हटा देंगे तो आपको जो बर्ड होंगे वो रिलैक्स हो जाएंगे। जब आप, आप दोबारा मटकियाँ लगाएंगे दोस्तों तो एक नई शुरुआत होगी, birds जो है मटकियों की तरफ अट्रैक्ट होंगे और बहुत जल्दी ब्रीड होगी। तो आपको करना ये है, सभी मटकियाँ हटा देनी है। अब दूसरा काम आपको ये करना है दोस्तों कि अपने birds को आप तक अभी तक आपने एब्जॉर्ब किया है नहीं किया तो आप कुछ टाइम तक कर लें, देखें कि आपका मेल एक्टिव है या फीमेल एक्टिव है, कौन एक्टिविटी आपका बर्ड नहीं कर रहा, ब्रीड में इंटरेस्ट नहीं ले रहा। तो यही टाइम है आपका उस बर्ड को चेंज करने का, या आपके सारे ही बर्ड सुस्त हैं तो उनको चेंज करने का यही टाइम है। आप उनको चेंज करें, न्यू बर्ड लेके आएँ। अगर आपका मेल ख़राब है तो मेल को चेंज करें, फीमेल ख़राब लग रही है आपको तो फीमेल को चेंज करें। यही टाइम है, इस टाइम भी आप अपने birds को चेंज कर देंगे तो आने वाले Breeding Season तक आपके जो birds का पेयरिंग हो जाएगी और वो ब्रीड के लिए पूरी तरह से रेडी रहेंगे। तो दूसरा काम आपको यही करना है कि अपने बर्ड्सों को चेक करना है, उसमें जिसमें भी कमी है उसको चेंज करके न्यू बर्ड लेकर आना है। अब दोस्तों तीसरा काम आपको ये करना है, अभी तक जिस जगह पर आपने केज रखा हुआ था आपके यहाँ पर ब्रीड नहीं हो रही थी, तो अब आपको वो जगह चेंज करनी है, कोई और अच्छी सूटेबल जगह देखें। अगर आपको लगता है यहाँ पर अभी तक ब्रीड नहीं हुई है तो कोई और सूटेबल जगह देखें। यही टाइम है आपको जगह चेंज करने का। आप अपने birds के केज की जगह को चेंज करें, किसी और अच्छी जगह केज को रखें और एक महीने तक मटकी ना लगाएं, birds को वहां सेट होने दें। और एक महीने बाद जब आप न्यू जगह पर मटकी लगाएंगे, नए तरीके से मटकी लगाएंगे, तो देखिएगा कि बिल्कुल आपके बर्ड जो आज तक ब्रीड नहीं कर रहे थे वो ब्रीड करना स्टार्ट कर देंगे। अब दोस्तों चौथा काम आपको करना है कि उनको डाइट अच्छी देनी है। अब डाइट में आपको देखिए कंगनी आप दे रहे हैं, उसके अलावा कुछ क्वांटिटी में आप सूरजमुखी के बीज खरीद कर लेकर आएँ, जिसे सनफ्लावर सीड भी बोलते हैं, उसको लेकर आएँ और कुछ क्वांटिटी में आप सूरजमुखी के बीज कंगनी के साथ मिलाकर अपने बर्ड को दें। इसके साथ ही आप वीक में दो बार चौबीस घंटे पहले गेहूं को भिगो कर रखें और उसको सुबह को अच्छे से धोकर अपने birds को वीक में दो बार ये गेहूं खिलाएं। वीक में दो बार हरा धनिया खिलाएं। और दोस्तों कैल्शियम ब्लॉक, लाहौरी नमक और समुद्री झाग केज के अंदर रखें। ये चौथा काम भी आपको करना है, यही टाइम है, इस टाइम आप करें तो एक महीना रह जाएगा, तब तक आपके birds के अंदर जो भी कमियां होंगी वो पूरी होने लगेगी, उन्हें अच्छी डाइट मिलने लगेगी। तो देखिएगा Breeding Season में बहुत ज़बरदस्त ब्रीड करेंगे। अब पांचवा और आखिरी काम आपको करना है दोस्तों, अपने birds को कैल्शियम और विटामिन प्रोवाइड कराना है। देखिए कैल्शियम अगर आप नहीं कोर्स कराना चाहते तो आप समुद्री झाग, लाहौरी नमक और कैल्शियम ब्लॉक अपने केज के अंदर रखें, उसी से ही आपके birds की कैल्शियम की कमी पूरी हो जाएगी। और आपको जो विटामिन्स पूरे कराने हैं तो उसके लिए विमरल बेस्ट मल्टीविटामिन है, विमरल का कोर्स कराएं। उसका कोर्स किस तरह से कराना है उस टॉपिक पर video हमारे चैनल पर अवेलेबल है, तो वहाँ से देख लें और विमरल का कोर्स कराएं। ये पांचों काम आप करिए, यही टाइम है दोस्तों अपने birds को प्रिपेयर करने का, आने वाले Breeding Season के लिए तैयार करें अपने birds को। अगर आपके birds की अभी तक ब्रीड नहीं हुई है तो ये सब काम करें, देखिएगा इस बार आपके यहाँ बहुत अच्छी ब्रीड होगी। तो ठीक है दोस्तों, ये थी हमारी आज की video. video अच्छी लगती है तो कीजिएगा लाइक, हमारे चैनल Bird Dreams को सब्सक्राइब कीजिएगा। इजाज़त दीजिए, मुलाकात होगी एक नई video के साथ। Okay, good bye.